चलिए देखते हैं इस question को कैसे attempt करते हैं काफी आसान question है ये one step इसका answer होगा integration करना बड़ा आसान है ठीक है तो आप ये linear expression है power आपका 1 by 2 है इसका radical form है ये और ये exponential form है सारे formula हमारा x e power n exponential form का ही हमें अपस formula available होता है तो x की power n का formula यहाँ हम लोग apply करेंगे वो क्या होता है x e power n plus 1 अपन n plus 1 तो यहाँ पे आप x तो है नहीं x इना पे ax plus b है linear substitution है ना तो आप क्या लिख होगे इसे ax plus b की power 1 by 2 plus 1 मतलब कितना हो जाएगा इसी तरह से 1 by 2 plus 1 plus indefinite constant c ये 3 by 2 हो जाएगा तो यह आप direct solve करके लिख लोगे 3 by 2 यहाँ 3 by 2 तो 3 नीचे 2 पर चला जाएगा तो यह आपका 2 by 3 लिख लीजे ax plus b की power 3 by 2 plus यह answer हो गया